हेलो जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल naukari tak पे। हम पुनः उपस्थित हैं एक नए वीडियो के साथ। आशा आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और जहां भी होंगे सुबह की ताज़ा सांस लेते हुए और नए किरण के साथ जोश से भरपूर होंगे। फिलहाल आप अभी, मैं जानता हूँ सुबह सुबह का ये न्यूज़ है, इससे पहले मैंने एक वीडियो डाला है, आप उस वीडियो को देख चुके होंगे, शिक्षा मंत्री का बयान। एक्चुअली कल रात, कल रात यानी रात 10 बजे, बीते रात 10 बजे ही शिक्षा मंत्री का, शिक्षा मंत्री ने एक बयान दिया। या तो ये कहे कि 13 दिसंबर को यानी शीतकालीन सत्र स्टार्ट होगा, यानी आज हो गया 12 दिसंबर, अगले दिन 13 दिसंबर को शीतकालीन सत्र है। और बीजेपी ने साफ शब्दों में अल्टीमेटम दिया है कि आप सातवें चरण बहाली दे दो, नहीं तो सदन नहीं चलने देंगे। यह आपको भी पता है। उसी के दरमियान कहें तो चूंकि सरकार भी चाहती है कि सदन चलना चाहिए, नहीं तो पूरे देश में बिहार का किरकिरी होगा। लेकिन कहीं ना कहीं शिक्षा मंत्री के बयान से लगता है कि वो सोचते हैं कि सदन चलने दे, एक फिर से लॉलीपॉप और बहुत सहमे हुए और बहुत आ, सहमे शब्द, मतलब दबे कुचले, मतलब क्या कहें, दबे शब्द से उन्होंने बोला। रजनीश जी जो बीते रात न्यूज 18 के पत्र, बहुत नाम नामचीन पत्रकार हैं रजनीश भैया जी, उन्होंने रात 10 बजे उनका इंटरव्यू लिया, लगभग 2 मिनट का इंटरव्यू था, आपने वीडियो भी देखा होगा। उन्होंने पूछा कि आप सातवें चरण का बहाली कब लेंगे और कल 12 दिसंबर है, यानी आज नियमावली पे मुहर क्या लगेगी। तो उसने क्या क्या बयान दिया, पहले मैं उसको अपने शब्दों में बयान करना चाहेंगे। आपने वीडियो भी देखा होगा, लेकिन उसका कुछ मकसद है। मैं आप तमाम अभ्यर्थियों को बोलूंगा, अगर अभी तक वीडियो में बने हुए हैं तो अंत तक बने रहिए, आपको कुछ सोचने के लिए मजबूर होना होगा, क्योंकि इसमें आपकी कोई गलती नहीं है, ना आंदोलन जो आंदोलनरत जो अभ्यर्थी है ना उनकी गलती है। कहीं ना कहीं गलती तो सरकार की है ही है, क्योंकि वो चुनावी मुद्दा लेके चल रहे हैं और युवा का युवा को बेवकूफ़ समझते हैं। तमाम नेता लोग यही समझते हैं कि युवा बेवकूफ़ है, वोट लो काम खत्म। लेकिन अब समय आ गया है, हम ये नहीं कहेंगे क्या करना है क्या नहीं, ये आप समझे। आपको पता है 13 दिसंबर को आंदोलन भी है, महा आंदोलन, जो CTET BTET STET अभ्यर्थी के द्वारा तमाम बिहार के जितने भी सातवें चरण के बहाली चाहते हैं उनके लिए महा आंदोलन का आगाज किया गया है और बीजेपी उनका साथ दिए और देखते हैं क्या होता है। खैर आते हैं मुद्दा पे, उन्होंने क्या बोला है ध्यान दीजिए इनके बातों का। जब शिक्षा मंत्री से उन्होंने पूछा, रजनीश भैया ने जो न्यूज 18 के पत्रकार है, कि क्या बोलेंगे बहाली के बारे में, कल नियमावली भी आने वाली है ऐसा सुने, और 13 दिसंबर को शीतकालीन सत्र है, तो उन्होंने साफ शब्दों में कहा कि जब महीनों जब वर्षों इंतजार किए हैं तो थोड़ा और महीना इंतजार कीजिए। साहब उनको पता ही नहीं है महीने और वर्ष में कितने अंतर होते हैं।
शायद हो सकता है शिक्षा मंत्री जी अच्छे घर से हो, अच्छे घर में पले बड़े हो, वो बेरोजगारी का आलम नहीं समझ सकते हैं, क्योंकि उनको तो मंथली भी मिल रहा है, लाख डेढ़ लाख का विधायक का मंत्री हो, विधायक को होता है, तो क्या बुझेंगे। उन्होंने कह दिया साफ शब्दों में, एक उन्होंने बात कहा है, ये यहां से हम शुरुआत करते हैं। क्या बोला पता है? बेरोजगार एक वर्ड, ये वर्ड उनको शायद नहीं इस्तेमाल करना चाहिए। कहीं ना कहीं जब बेरोजगार वर्ड बोलते हैं तो आपको दिल पे लगता होगा, और वाकई में अगर ठेस लगता होगा तो आप बदलना सीखिए। मैं आपको डेली ये बकवास करने के लिए नहीं आता, कुछ लोग बोलेंगे बकवास कर रहा है, बकवास नहीं, आपको झकझोरने के लिए, आपको याद कराने के लिए हम बोलते रहते हैं ज़्यादा। ऐसे नेता, चंद नेताओं के कारण बिहार बदनाम है और युवा रोड पे है, और इसके, इसके परिणाम आप भी रोड पे हैं। लेकिन घबराना नहीं है, समय आपका भी आएगा। उन्होंने क्या बोला पता है न्यूज़ 18 के पत्रकार को? बेरोजगार CTET BTET STET अभ्यर्थी अनावश्यक टेंशन, अनावश्यक टेंशन ले रहे हैं। बताइए, अनावश्यक टेंशन है साहब? साहब आप क्या समझेंगे टेंशन क्या होता है और बेरोजगारी का आलम क्या होता है? ये तमाम युवा से पूछिए, कभी आपने आंदोलन, जि-, जितने भी आंदोलन करते हैं उनसे मिले आप? गर्दनी बाग में जाके मिले? अब बोलते हैं अनावश्यक वर्ड को वापस ले लीजिए, अपने जुबान को लगाम लगाइए शिक्षा मंत्री जी। और मैं तमाम अभ्यर्थी से बोलूंगा जो CTET दे रहे हैं और जो CTET पास है, इसको चुनावी मुद्दा, इसको ये मत समझिएगा कि मतलब क्या आपके साथ भी जब घटना घटेगी, जब आप भी जब पहली बार CTET पास होकर मान लीजिए बहाली में आएंगे और बहाली में लेट होगा तो आप भी कहेंगे कि आंदोलन होना चाहिए। साहब ऐसे नहीं होता है। ये नेता लोग, कुछ चंद नेता लोग ऐसे ऐसे वर्ड का इस्तेमाल करते हैं, बेरोजगार, अनावश्यक, जल्द का पता ही नहीं है कि बहुत जल्द क्या होता है। तो अपने मुंह को और लगाम लगाइए, सही बोल रहे हैं, नहीं तो युवा जिस दिन जाग गई, जाग गई तो कर्पूरी ठाकुर वाला आंदोलन हो जाएगा। तो आप लोग सतर्क रहिए। और क्या बोलते हैं पता है? और बोलते हैं शिक्षक अभ्यर्थी धैर्य रखे, शिक्षक बहाली बहुत जल्द होगा। इतना ही नहीं, बहुत जल्द नियमावली भी आएगी। अरे मेरे दोस्त, लेकिन आप बताइए, पूरा बिहार पूछता है साहब नियमावली और बहाली कब? ये तो पूरा बिहार पूछता है, उतना हम क्या बात करें। और इनको मजाक लगा हुआ है, तो इनके मजाक करने के आधा, और खासकर तेजस्वी जी जो एक लाइन बोले थे, अब लगता है कि ये साबित हो गया है, ये प्रूफ हो गया। थोड़ा इंतजार का मजा लीजिए। इसी के तर्ज पे इनके कुछ चंद नेता और खासकर उसमें शिक्षा मंत्री जी बोलते हैं इतना दिन महीनों, जब वर्षों इंतजार किए हैं तो थोड़ा और इंतजार कीजिए, क्योंकि बहाली बहुत ज़्यादा संख्या में देना है तो महीनों लग सकते हैं। अगर महीनों नहीं साहब, आप वर्ष लगाएंगे, चूंकि चुनाव है, चुनाव 24 में है। और मुख्यमंत्री साहब को आज भी जब जदयू का वो था प्रकोष्ठ का मीटिंग था, ललन सिंह क्या बोले, जो जदयू का अध्यक्ष बनाया गया उसके पर मीटिंग था, तो आज नीतीश जी उनको पीएम बनने का लगा हुआ है।
मैं अब भी युवा साथियों से बोलूंगा कि आप भटके नहीं, आप अपने पर विश्वास रखें, किसी नेता नगरी में मत जाइए, कोई आपका साथ देने वाला नहीं है, सत्ता पक्ष हो या विपक्ष हो, हम फिर से बोल रहे हैं, आप अपने स्वयं से मतलब रखिए, आप में बहुत ताकत है। अभी फिलहाल तो ये कीजिए कि तेरह दिसंबर को महाआंदोलन है, उसमें अपनी सहभागिता दिखाइए, जो होना होगा वो तो होगा ही, आप अपने कर्म पर ध्यान दीजिए, फल की चिंता आप भी जानते नहीं करना है। इतना दिन इंतजार किए तो तेरह दिसंबर को देख लीजिए, उसके बाद आप एक पॉजिटिव ऊर्जा के साथ अपने लिए कुछ सोचिए, लेकिन गलत कदम नहीं उठाना है। ये नहीं बोलना है कि सर फ्रस्ट्रेट हो गए, मैं जानता हूं, मैं आपकी दर्द को समझता हूं साहब, मैं समझ रहा हूं आपके दर्द को, मैं भी एक टीचर हूं, कोई ज्यादा उम्र का नहीं हूं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपको जॉब नहीं लगेगा, बिल्कुल जॉब लगेगा, बस अपने आप पे विश्वास रखिए, इस नेता लोग पे नहीं विश्वास करना है। अब कुछ लोग बोलते हैं आप भी नेता हो गए, हाँ ठीक है नेता हो गए, नेता और शिक्षक में बहुत अंतर है। अगर आप शिक्षक बनने वाले हैं तो नेता और शिक्षक में अंतर समझिए साहब। कुछ लोग हमें उल्टा कमेंट करते हैं तो बोलने से पहले सोचिए। इतना ही नहीं, उन्होंने एक बात बोला, अभी एक मुद्दा गरमाया हुआ है कि बीपीएससी के थ्रू एग्जाम लिया जाएगा, पेपर में दिया था, उसमें उसको मैंने भी कवर किया है, लेकिन उस बयानों को देखिए, क्यों सदन चलने वाला है, तेरह दिसंबर से शीतकालीन सत्र चलेगा, तो हंगामा नहीं हो, चूंकि बीजेपी ने सपोर्ट कर दिया, चूंकि उनको भी मुद्दा चाहिए और वाजिब सी बात है। जैसे हमें ये न्यूज मिला तभी आपके सामने परोस गए, तो उनको भी मुद्दा चाहिए, तो मुद्दा को उठाते हुए, और इनको डर लग रहा है महाठगबंधन को, जो सात पार्टियां ने ठगबंधन गठबंधन बनाए हैं, उनको डर लग रहा है कि सदन चलने नहीं देंगे, तो इसीलिए उन्होंने आनन फानन में अब कहा गया, अब वापस अपने बयान को ले गए हैं कि नहीं नहीं बीपीएससी के थ्रू एग्जाम नहीं लेंगे, हाँ बहाली होगा, पुराने नियमों के तहत ही बहाली होगी, पुराने नियमों के तहत ही बहाली होगी। लेकिन उन्होंने एक लाइन बोला है, सातवां पॉइंट, फर्जीवाड़ा रोकने के लिए कुछ बदलाव अवश्य किए जाएंगे। हाँ तो ये सही बात है, आप बदलाव कीजिए, जो नियोजन इकाई जो पंचायत स्तर पर होते थे उनको आप बदलिए, मुखिया वार्ड सचिव इस सबको हटाइए, ये तो बहुत अच्छी अच्छी बात है, आप बदलाव कीजिए, नियमों के तहत कीजिए। लेकिन आप बताइए, ठीक है आप बीपीएससी क्या यूपीएससी, आप ठीक है आपकी जो सोच कीजिए, लेकिन अब बहाली साहब कब दे गए, नियमावली में आप इतना लेट क्यों? मुद्दा तो ये है, आप एग्जाम कैलेंडर निकालते हैं कि प्रत्येक साल एग्जाम लेंगे, डीएलएड और सीटेट, डीएलएड और ये माध्यमिक स्टेट, तो नियुक्ति साहब क्यों नहीं? पूरा बिहार पूछता है नियुक्ति प्रत्येक साल क्यों नहीं होगा, बताइए। अगर प्रत्येक साल अगर बहाली होती तो आज अभ्यर्थी अभ्यर्थी जितने भी जो पहले से पास है, CTET BTET STET और जो पहली बार एग्जाम देने वाले हैं उनके बीच तो उहापोह, यानी दोनों में तो झगड़ा नहीं होता। इसका मतलब नेता लोग चाहते ही हैं कि सभी जैसे कि नेता लोग पहले क्या करते थे कि जाति जाति में लगवाते थे, तो आप बहाली तो है नहीं, बिहार सरकार बोलते अपने आप को गरीब है, इधर दारू बंद हुआ नहीं, कहने के लिए दारू बंद है, और बिहार सरकार को पंद्रह हजार करोड़ का लॉस होगा, जो नीतीश जी को पता नहीं है, आपको पता है लेकिन उसको पता नहीं है। अरे सब नाटक है, ये सोचता है, सभी नेता लोग सोचते हैं, खासकर हमारे मुखिया मुख्यमंत्री नीतीश जी सोचते हैं बिहार को डुबा दे। उनको शायद नहीं पता चल रहा है कि आपका विनाश क्या बोले हम, शिक्षक होने के बावजूद एक शिक्षक चाणक्य की भूमिका में होता है। लालू जी का, लालू जी का भी नाश ऐसी हुआ था, पंद्रह साल के बाद फिर सत्ता से बेदखल कर दिए गए, और आज नीतीश जी का भी वही हालत होगा, चौबीस में भी और पच्चीस में नहीं दिखेंगे। ये मैं नहीं बोल रहा हूं, ये पूरे बिहार का युवा बोल रहा है, युवा की आवाज बोल रहा है। साहब अब भी मेरे वीडियो को देखिए, आप नहीं, आप इस वीडियो को माननीय मुख्यमंत्री जी को ट्वीट कीजिए, आप लोग सही बोल रहे हैं कट करके। और मुझे तो यहां तक शक हो रहा है कि कहीं ना कहीं ये नीतीश जी कुछ एजेंट है जो तेजस्वी जी के साथ मिलकर तेजस्वी जी को डुबाना चाह रहे हैं। मैं इस मुद्दा पर इसलिए नहीं बोल रहा हूं, इसलिए बोल रहा हूं चूंकि नीतीश युवा के ताकत थे, लेकिन आज तेजस्वी जी क्या हो गए, जैसे ही कुर्सी पर बैठे उनको भी सत्ता का मोह सताने लगा। अब वो भी सत्ता के मुंह में भूल गए कि युवा, जिस युवा के बल पे आप इतना सीट लाए, आज वो युवा की हालत क्या, उस जिस आप बात करते हैं तेजस्वी जी, वो हमेशा बोलते हैं कि बेरोजगारी, स्वास्थ्य समस्या सब है, महंगाई। अरे आप बोलने के लिए अच्छा बोलते हैं, मैं भी अच्छा बोलता हूं, लेकिन बेरोजगारी कैसे खत्म होगी आप बताइए, हम आप ही से पूछ रहे हैं। तेजस्वी जी अब भी आपको हम पैर पकड़ते हैं, विनम्र निवेदन करते हैं पूरे बिहार के युवा के तरफ से, तमाम नेता से, कि आप अपने मुखिया नीतीश जी या तेजस्वी जी को बोलिए, नहीं तो जितने विधायक लोग हैं दो सौ तैंतालीस, आपकी भी स्थिति खराब हो जाएगी। क्योंकि जब चुनाव आएगा, चुनाव में ये नहीं सोचेगा लोग कि आपको, चूंकि नीतीश जी के देखते हुए आपको लोग वोट देगा, और लोग कहेगा नीतीश जी तो कुछ किए नहीं तो आपको वोट क्यों दे। अभी कुडनी के उपचुनाव में क्या हुआ, यही हुआ, यही मुद्दा हुआ। आज बेरोजगारी का मुद्दा के कारण आज वहां चुनाव में यह हालत हो गई। दारूबंदी के कारण जो एस सी एस टी वर्ग के जो, जो मतलब पासी समाज के हैं, जो अपना रोजी रोटी जीविकोपार्जन करते हैं, वो भी वोट उनको नहीं दिए महागठबंधन को। क्यों? क्योंकि उनको जरूरत है। और सभी जानते दारूबंदी नहीं हुआ, सभी जानते बेरोजगारी है बिहार में, आप तो भली भांति जानते हैं जिसके आप शिकार हैं और जिसका मजा लेते हैं ये माननीय शिक्षा मंत्री जी। तो समय अब भी आपका समय है। हाँ, तत्कालिक आप हो सकते हैं बेरोजगार है, लेकिन आपका ज्ञान कोई नहीं छीन सकता है। जितना आपके पास ज्ञान है ना, इसका बस यूज कीजिए। मैं चैलेंज करता हूँ, आप बहुत आगे जाएंगे, आप तमाम अभ्यर्थी बहुत आगे जाएंगे। बस अपने आप को, अपनी ताकत को पहचानिए साहब, अपनी ताकत को पहचानिए, किसी की बात न बताइए। और यूट्यूब पे वीडियो बनाने बोलते हैं, मैं बनाऊंगा, बिल्कुल बनाऊंगा, लेकिन आप लोग देखना पसंद कीजिएगा तब बनाऊंगा, क्योंकि मैं भी चाहता हूं कि जिस तरह मैं शिक्षक बना तो वैसा मैं प्रयास करता हूं, तभी मैं बोलता हूं। और जैसे यूट्यूब से सब कमा रहा है, सब, आप इसका गलत मतलब मत निकालिएगा, सभी कमाते हैं, तो आपको भी कमाना होगा और यूट्यूब पे आना होगा, अपनी टैलेंट को दिखाना होगा यूट्यूब पे। खान सर है, बड़े बड़े सर है, तो आपको आप जागना होगा। इस नेता का साथ छोड़ दीजिए आप सभी लोग, क्योंकि आप एक चाणक्य हैं और चाणक्य की भूमिका में आइए। और इस दुनिया में आप समय बदल चुका है, डिजिटल इंडिया हो चुका है, और इस डिजिटल को पहचानिए, बिल्कुल पहचानिए। कुछ ज़्यादा बोल गए तो माफ़ी चाहेंगे, पता नहीं भावनाओं में बह जाते हैं। और दूसरा, और उसके बाद पांचवा पॉइंट बोलते हैं कि CTET BTET pass STET pass अभ्यर्थी को नहीं देनी होगी परीक्षा, वही बीपीएससी वाला मामला। तो चूंकि उनको डर लगा कि ये मुद्दा तो छिड़ गया, बच्चे आप युवा तो गुस्सा आ जाएंगे, ठीक है, आप उनकी जो मनसा हो कम से कम ये तो बोले कि आप नहीं फिर से परीक्षा नहीं लेंगे, पुराने तरीके से ही बहाली होगा, पुराने नियमों के तहत होगी बहाली। अब देखते हैं नया, नया नियमावली जो आने वाली है कब आएगी और उसमें क्या संशोधन हुआ है, ये तो आने के बाद ही पता चलेगा। और लास्ट पॉइंट, बारह दिसंबर, बारह दिसंबर यानी आज कैबिनेट की बैठक होगी, देख लीजिएगा। लेकिन उन्होंने एक दिन पहले ही, बीते दिन, बीते रात दस बजे, बीते रात यानी ग्यारह को रात में ही कह दिया न्यूज एटीन के पत्रकार को कि कोई नया नियमावली बारह दिसंबर को नहीं आ रही है। यानी आप लोग को साफ शब्दों में इनके झिटपाना देखिए, झिटपाना देखिए। तो साहब, मेरे दोस्त, मेरे भाई, अब आपको घर से निकलना होगा। और आपकी मेंटलिटी क्या कहती है, चूंकि सर देखिए ज़्यादा समझाना हमें भी लगता है, आप भी हमें कुछ ना कुछ अपशब्द बोल देते होंगे, आ, गाली दे देते होंगे, होता है गुस्सा में। शिक्षा मंत्री को देखते होंगे तो आपको गुस्सा आ जाता होगा, कभी कभी हमें भी देखते होंगे तो गुस्सा आता होगा कि पागल है टीचर, पागल है naukari tak वाला, खाली बकवास करता है। अरे हम तो साहब कम से कम आपको कुछ बताने का प्रयास करते हैं, मोटिवेट करने का काम करते हैं, और ये कुछ चंद नेता लोग आपको तो यूज करते हैं साहब। तो आपका सपोर्ट चाहिए हमें और आपके आवाज़ को हम बुलंद करने का काम करेंगे। लेकिन आपका भी एक काम है कि आप अपने आप को ऊर्जावान रखिए, माता पिता का आशीर्वाद लीजिए, किसी की बात को मत सुनिए, यही बस कहेंगे। और हो सके तो इस वीडियो को कॉपी आप जितना किसी पे डालना डालिए, कॉपी पेस्ट कीजिए आप, और जितना भी यूट्यूब पर डालना डालिए। मैं किसी को मैं, मैं गलत तरीके से नहीं लूंगा। आप इसको ट्वीट कीजिए नीतीश जी को, बिल्कुल कीजिए, क्योंकि उनको लगे कि कोई समझाने वाला शिक्षक है उनको, क्योंकि हम लोग को मिलने ही नहीं देते हैं। नहीं तो जिस दिन मिल जाए ना तेजस्वी बाबू हमसे बात करें, मैं बताऊंगा क्या होता है। अगर ठीक है चुनावी मुद्दा आप लेते हैं तो कैसे चुनावी मुद्दा बनाया जाता है तो मैं बताऊंगा। क्योंकि जिसके साथ युवा रहा है, जिस पार्टी के साथ युवा अगर जिनके साथ होगा तो उसकी सरकार बनेगी ही। लेकिन शायद तेजस्वी जी भी आप भूल गए हैं और नीतीश जी तो आप समझ ही गए। और शिक्षा मंत्री क्या है, उनके नीचे काम करने वाले हैं, तो वो क्या बोलेंगे। तो आप समझिए मेन वही है, मेन करता धरता विश्वकर्मा जो कहते हैं, शिक्षा मंत्री जी सही बोलते हैं, ये नीतीश बाबू हैं।
ठीक है, तो 12 दिसंबर को आपका महा आंदोलन है, तो आप अपनी सूझबूझ के साथ समझे क्या करना है क्या नहीं। जहां तक मुझे लगता है चूंकि आप पास है तो आपको जाना चाहिए, चूंकि ये शायद लास्ट आंदोलन है जैसा टीम के द्वारा पता लगा है। तो यही आज का न्यूज़ था जिसको मैंने विश्लेषण किया, लेकिन लास्ट में पूरा बिहार पूछता है, लेकिन लग गया, लेकिन साहब नियमावली 2022 जिस पे बहाली होगी, शिक्षक बहाली बिहार में, वो बहाली और नियमावली कब और नियुक्ति कब? नियुक्ति जिसको मिल गई उसको नियुक्ति पत्र दे के, आप भी जानते हैं ये सब चोचले सब है। अपने आप को सुदृढ़ कीजिए। मैं तमाम अभ्यर्थी बिहार के अड़तीस जिला के अभ्यर्थी से बोलूंगा, और जो हमें देश प्रदेश से देख रहे हैं, या दिल्ली हो, यूपी हो, बिहार हो, झारखंड हो, उड़ीसा हो, वहां तक मेरे अभ्यर्थी देखते हैं तो उनको भी बोलेंगे आप अपनी ताकत को पहचानिए। किसी की भी सरकार हो, कोई आपका साथ नहीं देने वाला है। अपनी ताकत को पहचानिए और कुछ नया कीजिए जीवन में। ठीक है, एक कहावत मैंने कहीं आज मैंने पढ़ा था, बहुत मेहनत करो, बहुत मेहनत करो, शर्म मत करो और पैसेंस रखो, बहुत टाइम लगता है जिंदगी में बड़ा बनने के लिए। बिल्कुल सही बात है। अगर मैं आज यहाँ हूँ तो मुझे भी समय लगा है, और आप भी आज यहाँ हैं तो अपने काबिलियत पे हैं। हो सकता है माता पिता आपके बहुत कष्ट से पढ़ाए हों, सभी के जीवन में होता है, लेकिन आप में भी, आप में भी तो टैलेंट है, तब तो यहाँ तक पहुँचे हैं। बस आप एक मुकाम बाकी है, बस एक सीढ़ी बाकी है, वो भी सरकारी नौकरी। रोजगार तो कोई कर लेता है, आप भी कर लीजिएगा कुछ ना कुछ, मैं भी कर सकता हूँ, लेकिन एक शिक्षक का ओहदा ही कुछ अलग होता है, एक इज्जत ही कुछ अलग मिलता है। इसीलिए आप अपनी ताकत को अपने पहचानिए और किसी दूसरे से बातचीत भी मत कीजिए, ये अगल बगल वाला सब मजा लेगा जीवन में। आप अपने आप पे शर्म मत कीजिए, पैसेंस रखिए और ऊर्जावान होते हुए कुछ काम कीजिए। चलिए, ज़्यादा बोल गए हो और ज़्यादा पका दिए हो आपको, आपका कीमती समय मैंने लिया है तो माफ़ कीजिएगा। कुछ उल्टा बोल दिया और फिर भी आप कमेंट कीजिए, और कुछ अच्छा बोले तो फिर भी आप इस पर कमेंट कीजिए, क्योंकि मुझे ये लगेगा कि मैंने आपके लिए कुछ अच्छा बोलने का प्रयास किया और आपको मोटिवेट करने का प्रयास किया। और एक दो अभ्यर्थी अगर उल्टा बोलते भी हैं तो आप उनको अपने कमेंट के माध्यम से उनको आप ही जवाब दीजिए, क्योंकि मेरे बस की बात नहीं है। और चलिए, आप लोग खुश रहिए, हमेशा अपने माता पिता का आशीर्वाद लीजिए, हम हर, हर वक्त यही बोलते हैं। ठीक है, चलिए, जय हिंद, जय भारत।